नेशनल हाईवे स्थिट ठिकरी बाइपास पर पूल के पास बस के पहिये के बैरिंग घरसन के कारण शार्ट सर्किट की वज़े से एक चलती बस में आग लग गई जिससे बस जलकर खाक हो गई प्राप्त जानकारी के अनुसर महराष्ट के नासिक से भौपाल की और जा रही वर्मा बस में अचानक बस के पहिये का बैरिंग तूट गया जिससे घर्शन के कारण आग लग गई स्लीपर बस में स्टाफ सही 15 लोग सवार थे आग लगने की घटना के बाद बस में बैठी सवारियों को सुरक्षित निकाल दिया गया जिससे बस को ड्राइवर द्वारा रोड के साइट से रोका गया जब तक बस में आग लगने से बस धूधू कर जलने लगी वही सुषना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची आग लगने की सुषना फायर ब्रिकेट को दी गई वही ठिकरी सही धामनोत से फायर ब्रिकेट पहुची जब तक बस जलकर खाक हो चुकी थी बताया गया कि बस में पीछे डिक्की में अनार और अंगुर भरे हुए थे ज जोराने हाथसा हो गया हाथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई सवारियों को दूसरी बस की विवस्था कर पहुचा दिया गया ब्यूर रिपोर्ट खरगवन का करते हैं आप पार वादाध को जो वह समय किस टाइम की बात आपको कब शुचना मिली सुचना मिलुक्षा पर देकर आपण बशस की मुझना निकार पूरी पूरी जेली यह सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले बिल्कुल